मैं बस में जाओं क्या? हसो मत! अगर मैं वहाँ टाइम पे नहीं पहुंच आती तो मुझे पता नहीं क्या होगा मेरा एंटाई यूनिट वहाँ पर है अभी तुम्हें टेंशन होने की कोई जरुरत नहीं है अगर तुम्हारी किस्मत में आज कोटेम जाना है तो तुम वहाँ जाओगी, बस उतना ही है ऐसा मत बोलो नंदर मैं सीरियसली बता रहा था अनू तुम्हें घर से पिक अप करने के लिए मैं ओफिस से चार बजे निकलने वाला था तब ही वो बंदा चाको अमारे ओफिस में आया उसके चार आयविटनेस्स दूसरे तरफ चले गए और फिर? अब क्या होगा? अभी सिर्फ आउट अफ कोट सेटलमेंट ही हो पाएगा मैं उसके साथ जाके वो बिल्डर से बात किया उसके लिए एक अच्छा एमाउंट भी फिक्स किया उसको कुछ नगुस्तों मिल जाएगा उस बिल्डर के पास जब मैं बैठा था तब तुम कॉल कर रही थी मैं कैसे उठाऊंगा फोल? मुझे पता नहीं था ना? सारी सारी तुम सब कुछ खातम करके घर आना और एक बात तुम वहाँ कॉल करके उसका सिटुएशन पता कर मैं तो बूली गई थी कब तक वो वेट करेंगे पूछो अगर ट्रेन लेट हुआ तो मैं कॉटेम तक ड्राइव करता हूँ ऐसा भी एक आप्शन है ना? ठांक गॉड और नहीं तो क्या? हर बात के लिए सुलूशन है मैं हूना ये कार्ड कौन डालाता है? क्यों? इसमें क्या प्रॉब्लम है? अरे मैं तुमको मा डालेगा ये कार्ड्स में इतना इरगलर जोड़ी है ना? मेरा जिन्दगी में अभी तक नहीं मिला अगर मुझे मारने के लिए कोई रेड़ी है तो मैं ये तंगपन और उन्नी को भी इन्वेट करने वाला हूँ सच बोलों तो मेरे भी पत्ते ठीक है अब चिंता मत करो और केलो पगवान मुझे जोकर मिले दो हाँ भाईया दो चाय देना और शकर ज्यादा चाहिए ये दोनों तो बड़े थके हुए है देखो अब चाय तो जरूरत नहीं अब तो कुनी हो जाएंगी ना तब लेके आवना चाय समझ गये क्या चले जाओ ये जोकर किदर गया भई मुझे नहीं मिल रहा है जोकर तो इदरे आई ना पेट्रोल तो बहुत कम है सेंट्रल मिनिस्टर उसे हमें क्या फाइदा चावल सबजी कुछ भी कम होने वाला नहीं हमेशा गरीब आदमी तकलिफ उटाना पड़ेगा उसी समय द्वारे को रेट भी कम होगे करकर सुनाओ हम बहुत कुछ होंगे जब एक एंट्री सर चीफ मिनिस्टर थे और तब उन्होंने लिकर का प्राइस इंक्रीज किया तब लोगोंने क्या का बोला था जब लफ्स्ट आये थे उन्होंने कुछ किया क्या अरे उन्ही मेरे भाई हमारे कोई भी गर्ण्मेंट हम लोगों के प्राब्लम्स को समझी नहीं पाएगी गुरू जी बोला है शराप पियेगा तो जिन्दगे खराब हो जाएगा वो तो हमारा मिनिस्टर्स को पसंद हो गया लेकिन बेविरेजिस कंपनी के साथ यही मंत्रियों शराप बिस्स करेगा और धन्वान हो जाएगा जूट नहीं बोलना है कारपरेशन है वो तो चालरे अच्छी दे रहे शराप पिके मर रहे तो गॉर्मेंट क्या करेंगे बाहर में एक आदमी को जो आदमी बोल रहे है गांधी जेहिंते आ रहे है ना इसले स्ठाक अच्छी तरह रख ले हो का तो बोल रहे घांधी के बारे में नहीं जानता होगा घांधी जेहिंदी आमको भी नहीं मालूम है भाई फिर भी यह इंडिया आ ऑे बैए दनलश में जिन्दगी को बरबाद कर दिया का तो जो न्यूस आ रहे है वो तो सही है ना उसके बारे में तो हमको नहीं पता है बाई लेकिन वो सच भी हो सकता है यह कैसा आदमी है हम वो आदमी को ट्राइन में बहुत बार देखा है बाई अगर सच बोलू मेरा भी लाइफ इसका मतलब आपके पास लाइफ नहीं है हाँ मेरे काड से आपका लाइफ बनाया सेकेंड लग किदर जाफर भाई साउली को फुल काउंट दाल दिया क्या गाड़ी चालू ओके आदा गंटा हुआ ना और एक आदा गंटे के बाद ये उड़ जाएगा कम्पीटर में जो प्रोग्रम करेंगे ना इसा है क्या उसका यही आदत है बाई ये तो 20 साल से हम देख रहे हैं ना अरे क्या वै आपने भी हम इतना बात कर रहे हैं आप तो चुप-चुप बैटे हैं देखो ना है मुझे अच्छा लगा कि तुम्हा आये नंदन शादी के बाद पहली बात जा रही हूं ना एक अच्छी सी बात के लिए है ना अभी इसके बाद कोई चैलेंजिंग असेन में नहीं मिलेगा तुम्हें कल हमें मंदिर जाना था ना वो भी नहीं हो पाया वो ठीक है ना मैं तुम्हारी बात ईश्वर को बता दूँगा ठीक है पहुंचने के बाद फोन करूँगा कोई बात नहीं इंटर्व्यू के बाद मैं कॉल करता हूँ अच्छे से करना ठीक है ठीक है बाई बाई ठीक है बर्गिस कल मिलेगा आहां बाईया कल हम तो जरूर मिलेंगी आप तो जाएए ना हमारा फिल्म डिस्टिबीट रहे ना वो तो अभी तक नहीं मिलाई कोई दिक्कत नहीं मुझे वो पैसा बच गया हमारे सेत लक्षमी टीचर है ना उसका रिंग टोन हमारे फोन को लगा देना इसका फोन देखने से वो मर जाएगी बिचारी आज मंदिर में क्या प्रोग्राम है बाई कदगली अभी तो कराकार उदर होगा आभी आ रहे है ना देखने के लिए कदगली आए ना टाइम मिला तो देखेंगे आज क्रिकेट मैच है ना इस साल मंदिर में पूजा जबर्दत चलेगी ऐसा क्यों है? आई कुदी इसे आर्गनेज किया अरे इन्नेवेशन में क्या यूज होगा यार आप लोगों को सिर्फ क्रिकेट मैच और सीरियल देखने के इंट्रूस्ट है अंकल देखें अरे क्या रहे इतना रात होगा अभी भी केल रहे है क्या? लास्ट हो डाड़ी अभी कतम होगा तुम इसको समझना पड़ेगा ना? एक्जाम्स आ रहा है ना भी? छोड़ दो उन्हें खेलने दो ना वो अपने एक्जाम्स में अच्छा करेगा पर सो सब जूनियर सेलेक्श्टिन्स चलेगा ये बच्चे कह रहे थे कि अपो को चांस है तुम एक स्कूल टेचर है वो तुम में ऐसा बात कर रहे है लेकिन इसमें आपको प्रॉब्लम क्यों लग रहा है अरे आज कल के जमाने में पढ़ने का फायदा ही क्या है ऐसे बच्चे जिनमें एक्स्ट्रा करिकिलर टैलेंट होते अगर वो रिस्क लेना चाहते तो उनका फायदा होगा पर हम क्या कर सकते हैं इन बच्चों को आप जैसा बाप मिला है ठीक है मैडम मा बोली है मैं क्या करना है आप उसके सथ टीम सेलेक्शन के लिए त्रिशूर क्यों नहीं जाते है क्या बात है आप जा सकते हैं मैं उसकुसा जाना है तुम मजा कर रहा है क्या मंदिर का उत्सव आ रहा है ना हाँ आपके बच्चों के भविक्ष से ज्यादा आपके उत्सव ही है मैं उसे लेके चली जाओंगे क्यूं? उसमें भी आपको दिक्कत है हमको क्या दिक्कत है? हम कुश होगे आप जाए हमारा देश में भस्दूरों के लिए बहुत ज्यादा काम हमारा मंत्री देश के रशा के लिए रखते हैं अरे तुम सिर्फ बढ़ने के लिए ब्राउस कर रहे हैं ना? आ नहीं तो क्या? माता जी आज कितना SMS बेज दिया है? क्या हो गया? आज बहुत जल्दे आगे अगर चाई की पत्य और इमली लेके आने को बता है ना? अरे बापरे मैं भूल गया मता जी कल ऑफिसे साठ काने से पहले आप एक कॉल करके रिमाइन कीजी हे बगवान ये तो कुछ भी नहीं करता है हारे हमको अगला हफ्ते जे पहले सब टीक हो जाएगा मैं तोड़ा फ्रश अप करके आएगा सुनो ये टाइप करके देना हो दादी मैं तो पढ़ रही हूँ ना कितने बार आप SMS करते रहते हैं ये तो स्पेशल राइट हैंट अच्छे दादी सिक्स रुपिस पर SMS हाँ मुझे सब कुछ पता है उत्सुक बच्चों के लिए ये सब अच्छा होता है हामारे लिए कुछ भी नहीं है ना गाहितरी आज तुम भी आ रहे है क्या कता के लिए देखने के लिए आज का कता है संतान गोपालन के बार में हाँ हाँ आपको तो आपके बेटे के भविश्य के परवाई नहीं लेकिन आपको संतान गोपालन जरूर देखना है ठीक है बोली हमारा बच्चों के प्रावलम क्या है उसमें कोई गलत नहीं है आपकी बेटी बढ़ रही है वो याद अख लीजे थो ने क्या सोचा बाई बच्चों ऐसा ही होगा नन्ना मुन्ना है क्या वो अच्छी तरह पढ़ना है हम उसको अच्छा एजुकेशन दे दूगा और उसको अच्छा कल्चर हम सीखना पड़ेगा सिर्फ वो ही माता-पिता का रेस्पॉंशबिल्टी है आप ऐसे क्यूं जीर रहे हैं पिछले 20 साल से आप वही एक कंपनी में काम कर रहे हैं काम के लिए वही ट्रेन लेते हैं वो अपस आते हैं सो जाते हैं उसमें कोई बदलाव नहीं आगे बढ़ने का नाम ही नहीं लिए आप बोले मैं क्या चेजस करना पड़ेगा कुछ नहीं खाना खा सकते हैं ने ने मैं आज बंदी से काईगा मुझे पता है आप वहां पर क्या खाएंगे एक बार उत्सव बंद हो जाएगा तो नहीं चाहिए समझ गए ज़रूर जने मन अभी इसके बाद कोई प्रोग्राम नहीं है टीवी पे अभी अनू का प्रोग्राम आने वाला है मेरे सर तोमस चाको के साथ अनू का इंटर्व्यू है तुम देख के बताना इस सरकार के एक उत्तरदाई मंत्राले का देखबाल करने वाला मंत्री हो मैं और उसी के कारण मुझे हर दिन बहुत लोगों से मिलना पड़ता है और मेरे पास बहुत शिकायतें भी आती है शायद मेरी मुलाकात उनसे कभी हुई होगी पर इस बात को sexual harassment कैसे बोल सकते हैं यही सबसे बड़ा problem है अपने पहले बोला था कि आप इस लड़की को जानती नहीं है अभी आप बोल रहे हैं कि आपने मिला है उससे ऐसे बात करने में से बहुत condition होता है मेरी मीडिया से एक ही दर क्वश है कि ऐसे issues थोड़े ठीक से handle करें इस देश में कोई भी इंसान किसी के वी उपर गलत इंजाम लगा सकता है पर आज तक कभी भी मीडिया वालों ने सच का माइने ने रखा है और सिर्फ news value देखा है और ये future के लिए बहुत बुरा है हम एक medium है जहां आप लोगों से बात कर सकते हैं और यही काम हम करें अभी अभी हम तंगमा राजन से बात करेंगे जो हमारा कोचिन स्टुडियो में है मिसिस तंगमा राजन नमस्ते पिछले एक हाफते से केरला पॉलिटिक्स में आपका रोल बहुत बड़ा हो गया है और ये आप जानती भी है क्या आप अभी भी यही कहेंगे कि सर ने आपका मॉलस्ट किया है और नहीं तो क्या ये तंगमा ऐसे ही कहने हाली नहीं है 24 तारीक को तेकार गेस्टोस में साड़े दो बचे एसंबब हुआ है किसी मैजिस्टेट के सामने एक कही सिखती हुमे नहीं कह सकते है क्या हो सर मुझे नहीं लगता कि मैं इन बेवकूफियों का कभी भी जवाब दो बेवकूफिय? किससे मैं बेवकूफिय दिखाई तंगमा प्लीज ये एक लाइव इंटिव्यू है हाँ, लाइव है तो मुझे क्या होता है मुझे जो कहना है किसी के सामने ही कह सकती हूँ 24 सारी को गेस्ट आउस में जो कुछ हुआ मुझसे पूछो सुनने देने सबी लोगों को हाग या बड़े कहने वाला मिस्टर तॉमस 24 दुपे को क्या आप उसी गेस्ट आउस पर थे? वहां की विसिटर्स लोग पर टेंगा मा की नाम रेजिस्टर है वोट आप आप उनके बात करने का तरीका देखा न ऐसे लोगों से बात भी कैसे कर सकते हैं देखिए एक चीज मैं बता देता हूँ एक बार ये औरत मेरी आफिस में जरूर आई थी पर मैं इस केस में उनका कोई मदद नहीं कर पाया और मदद ना करने के वज़े से ऐसा कोई रिवेंज लेता है वो पहार मांगने के लिए गई थी मैंने अगर वहां जो कुछ हुआ आप इन पे कभी भरोसा मत करना इन्होंने प्लान करके मुझे ट्राप करने का साज़िश किया है यह अभी बहुत सीरिस हो गया है मिस्टर दॉमस यहां के सबी लोग यही बात कर रहा है अभी ओपोजिशन ने बोला है कि आपको अपना रिसिगनेशन देना ही पड़ेगा बहुत प्रेशर है आप पर मुझे हमारे जुडिशल सिस्टम पे बहुत भरोसा है यहां पे कानून भी है और अदालत भी है क्या यह अच्छा नहीं होगा कि आप पहले रिसाइन करें और फिर फार्माल्टीज करें इसके बारे में तो सिर्फ मेरा पार्टी डिसिशन लेगा और उनके डिसिशन पे मैं सहमत भी रहूँगा आप इस टेट का रिस्पॉंसिबल होम मिनिस्टर है आप ऐसे कैसे बात कर सकते है मा आप चैनल क्यों चेंज किया तु ठेर, देवी महादेवी का पूजा चल रहे है ना इसमें क्या है इसे देखने के लिए सुबह से बस बातें करते रहते है आज डिनर आप जल्दी कतम किया है क्या हे माता अंबे हरे आज तो प्रोग्राम देखना बहुत मुश्किल है ठीक है मैं मंदर जा रहा हूँ आपका ओपिन्स बोल रहे कि आप बहुत चालाख है क्या यहीं कारण से आप इतना खूली यहां बैट रहे है मैं एक स्ट्रेटफ़वर्वर्ड बिनिस्टर हूँ और पिछले स्चालिस सालों में मेरा पोलिटिकल करियर बहुत क्लीन रहा है और वो आपको भी पता है और इसके उपर आप बैग्रोंड चेक भी कर सकते हो हमारे ओडियन्स के लिए इतना टाइम बिताने के लिए थैंकी सो मच मिस्टर मिनिस्टर बहुत बहुत दन्यवाद बुरा मत मानिएगा कि मैंने हाथ नहीं मिलाया कल उसके उपर भी एक कॉंट्रोवर्सी निकल सकता है और कोई सवाल अब मैं सास ले सकता हूँ न सब लोग खाना खाके घर जाएगा और आप भी मैडम इंटर्व्यू के बाद तो बहुत थकान होगी न आपको हो गया ना मैं फोन करूंगी ओके अडवकेट्स आप थेक्या हाँ हाँ जाओ बात करो आप जैसे कपल्स बहुत डेंजरस होते हो क्योंकि आप लोग मिलके हमारा जीवन नामन्विन कर देते हो एडवकेट्स आप केस बनाते हैं और बीवी उसका इंटर्व्यू करके पूरे दुन्या में फिला देती है मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि आप दोनों करना क्या चाते हो सारी सर इसमें सारी की क्या बात है मैं बस एक मजा कर रहा था सच में मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और एडवकेट्स आपको भी मेरा प्रणाम दी देना ओके सर चलिए तो फिर हम निकल रहे हैं कल सवेरे एक फंक्शन पर जाना है तो फिर मैं विदा लेता हूँ ओके सर, थैंक्यू बाई हलो क्या बोल रहा था अपना मंत्री क्या बोलूँगी मैं ये सब करने के बाद भी उसका सेंस अफ यूमर को कोई प्रॉब्लम नहीं वो कभी नहीं सुधरेगा मेरा परफॉर्मेंस कैसा था एक दो इंपोर्टन क्वेस्टेंस तुमने मिस किया मैंने नोट करके दिया था ना मैंने मिस आउट नहीं किया था वो पॉइंट मैंने अवाइड किया था अक्यूस को फायर करने के लिए ये तुम्हारा कोट नहीं है नंदर पुरा का पुरा लोग ये लाइब पर देख रहे थे ऐसे उसके पीछे चल चलके हरे घंटे में उसका न्यूस रिपोर्ट करना बहुत ही चीप सी बात है और कोई आप्शिन नहीं है नंदर दिना हो गया क्या? अच्छा मैंने खाया की नहीं तुमने यहाँ पे बहुत कुछ बना के रखा था कोई बात नहीं मैं कुछ दोसा बना के खालूंगा थामस चाको उन्हें हमारे लिए स्पेशल मटन बिर्यानी आरेंज किया है संभाल के खा ले ना लोगों को उल्लू बना के तुम्हें मटन करी खिला रहा है देख ले ना कुछ भी बोलो वो बहुत चालाग है वो तो मुझे समझ गया तू डिसेप्टिफ वहां का रहन सहन ठीक है ना कुछ चाहिए तो अपना वो मोहन का नंबर है मेरे पास चाहिए तुम्हें नहीं चाहिए नंदन आम परफेक्ली फाइन कल है न मारंग राहेरिंग हाँ हाँ कोट में जाने से पहले वहां तक एक बार जाना है जज्ज्मेंट के पहले उनके जगह में कहीं एक पूजा हो रहा है उन्होंने मुझे भी बुलाया है वहाँ इस बार जीत हमारा होगा नंदन पता ने ऐसा लग रहा है मुझे फिर मुझे कल प्रेस कॉन्फरेंस पर उस तॉमस चाको को रोस्ट करना है देखते हैं किसी को कुछ भी नहीं कह सकते हैं यू डोन वरी सब कुछ टीक हो जाएगा मैं प्रातना करूँगे गुद नाइट गुद नाइट प्रमक हाच्य केस में मुद्धाई आनन्तपुर शाजहान का तो एक आदमे को गोरकपुर शाजहान को ये केस में बेल मिल गया क्यूंकि ये केस में खानून शाजहान को निरपराद काता सोच के उसको बाहर चोड़ दिया देदो आनली शाजी इसका ने बहुत दिफ्रेंट है घर का नाम है मुरीपाद ये भी बहुत दिफ्रेंट है कहां-कहां मुझे भी दिखाओ अरे यार बिचारा कितना मासुब लग रहा है सुबह-सुबह में सभी लोग देख रहे वो टाइम पे हच्चा कर दिया ये तो कली कल नहीं जाने वाले काल कल जरूर हमको चुटी मिलना पड़ेगा और आप लोगों भी कल चुटी है ना किसलिए अरे क्या तंगपन भाई हमारा मंदिर का उचसव है ना आपको जरूर आना पड़ेगा तु मुझे समझाने का जरूरत नहीं सत्या तुमसे भी ज्यादा मुझे बहुत एक्सपिरेंस है मालूम है क्या देखा है ना आप लोग उसका गमन अरे वो बाद चोड़ी है ना सत्या भाई ये सा काम बार बार तो हो जाएंगी ना अरे मेरे दोस्त आपको ये समझना बहुत मुश्किल है मेरा जिन्दगी में स्कूल डे से आज तक हमारा मांदिर का उचसब कभी भी मिश नहीं किया और हर बार हम कूब मजा हो जाएगा और उसके लिए कारण क्या है वो हमको मालूम नहीं है कल का खता करी कैसा था हाहा बहुत अच्छा परफॉर्मिंस का लाकर नानू सर बहुत अच्छा क्या है साड़े एक बज़े खतम हो गया वो हो इसका मतलब आप पता केल के आमरा पैस पूरा जीत लेंगे क्या ने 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 आज मैं नहीं सोगा आज मैं बहुत एनरजी टिक हूँ तुम कहलो ना है हाह लेलो पास तो कईसे भी हम पैसे कमाना है पास मेरा कमाल दिकाएंगी जरूर जीतेंगे हाँ ठीक है चार बजे हाँ मैं आती हूँ ओ इस चैनल वालों से तंग आ रही है चैनल में बात करने के बाद अभी एक पोलिटीशन जैसे बात कर रहे हो तुम हैसा है ना देखो देखो ना वो तो बड़े अदमे हो गया चौबीस तारीक दो बजे ताइकार गस्टाउस में अगर सच बोलना है तो मंत्री ने आपको क्या किया वाकिल से मुझे क्या चुपाना है उस दिन में वहां गया अगर रेत लेना नहीं चुड़ा है तो मैं सत्यागर करने को बताया हा लो कौन है आप यह बोली है हाँ उस दिन उस से मज़क से ले लिया उसने कहा है कि गर के सामने आ गया तो सभी लोगों को तंग आता है मेरे लिए स्टब डालके देता है कि सत्यागर करने के लिए हाम लोगों के लिए इतना भी मदद कर सकते हैं कि वो अच्छा उस समय मुझे इतना गुसा आ गया है कि हमें जीने के लिए यहां स्टल नहीं है उसे चोड़कर वो दब मज़ा कर रहे है जो मेरी मुँ में आया बता दिया और उसके बाद? बाद में, बाद में क्या? बाद में कुछ नहीं जो भी कहों उसको तो शर्म ही नहीं आ रहे है वो तब बैस है जेंगली आदमी कही कि अच्छा तो आपने जैसे बोला वैसा हुआ नहीं है वहां पर वो तो कितने बरसन से यह आन्याय हो रहा है सोने समझ कर ही न रेत ले जा रहे हैं वो रेत नहीं ले जाने के लिए तो यह सरकार ही कह रहे हैं हम लोगों को यहां से जाने के लिए कह रहे हैं यहां नहीं तो हम कहां जाकर जियेंगे मरना है तो सबी लोग यहीं मरेंगे उसके लिए ही हमने कोट में केस दिया है हाँ, क्या केस है हमारे जैसे लोगों के लिए तो कुछ भी नहीं केस होता है वक्किल ने बताया है ना पिछले सार वोट लेने आया है कुछ भी किया है क्या वो लोग इन सब चैनल वालों के साथ वकिल भी आया है ना, हमारे सब समस्याओं को रोकर बताया है ना, तब भी कोई मुड कर भी नहीं देखा सुनो, राश्टा टीवी वाले प्रोग्रम करने वाला है, वो लाइन में बात करने मुझे किसी से बात नहीं करनी है, अगर लाइव है तो आने को को नहीं तो चुप बेटने को कहो एक बात सही भी है, कारप्शन के नाम पे किसी मंत्री को यहाँ पानिश्मन नहीं मिला अगर किसी ने कभी रिसाइन किया हो, तो वो एक लड़की की मामले में ही है हमारे केस में भी कोई पंगा हो सकता है अबुकेट सर हे, बहुत सारा मीडिया पब्लिसिटी अभी तक हमें मिला है जुडी शरी को आसान से इंफ्लूएंस नहीं कर सकते, वो हमारे लिए अच्छा होगा आप लोग ने केस के बार में बात कर रहे, वो तो कभी नहीं हो जाएंगी देखिये भया, इधर सीमसी फैटरे आये तो जादा लोग को काम मिल जाएंगी न उससे क्या होगा सुधी, आप लोग यहाँ जी नहीं पाएंगे मुझे समझ में नहीं आता, ये फैक्टरीज में हम क्यों काम करेंगे क्यों नहीं करेंगे, सब के लिए अच्छा है ना, तो चुप रहे, अगर कालेश गया है तो आप बड़े आदमी बन गया हो क्या, हे, उसको अपना राय बताने दे, आजाओ, तुम आफिस नहीं गए आज, पास्तर चुट्टे है भया, इसलिए आज गर पे हूँ, क्या है मताई, अच्छा माल है, चाहिए क्या आपको कार में लेगे जाओ, नहीं चाहिए, घर पे अनू नहीं है, मुझे ही करना पड़ेगा, कोट हमारे पक्ष में बोलेगा, हम यहां आगे भी रह सकते हैं ना, घबराने की कोई बात नहीं है, सच हमारे साथ है, सच को हरा नहीं पाएंगे वो, मैं चलता हूँ सच हमारा पूरा आड़ीटिंग वर्क आज में करेगा सर, कितना भी टाइम हो जाएगा, यह अपको आपको आज चाहिए पर पने के लिए टाइम नहीं है, आज इतना काम है, पूरा करतम करना पड़ेगा, और दोस्स आज आपके साथ में वापस नहीं आएगा, शाइद मै आज लास्ट ट्रेन पकड़ेगा और मिस्टर कुरूब कल मैं चुटी है पका इस बार भी कमिटी मेंबर को हम टीवी में देख पाएंगे क्या नहीं नहीं अगला साल हमको एक चोट असा गलत होगे इसलिए ऐसा किया अरे यह करने के लिए हमको टाइम किदर है और कल मंदर उ अपको नहीं पता है क्या रसुल पूकुटी को तो नेशनल अवर्ड मिल गया जाफर को तो नया ना मिल गया अप तो देखो ना पूकुटी को अरे आप दोनों थोड़ों सा चुप रहो ना अरे हमको इतना काम है इदर कंप्लिट करने के लिए एक बहाना बने के एक जूटा इलजम लगा के अड़ोकेट नंदन कुमर और उनका बीवी अनुरादा नंदन को राष्ट्र टीवी माध्यम से इनको उसे दुरिन करने का इलजम लगा दिया बहुत दिन से तामस जार्ज और उनका अंदर लफड़ा चल रहा है यह उनका परसनल वेंजनसी है यूर ओनर ऐसी बात नहीं है पिछले छे सालों से साड़े तीन किलोमेटर का किनारा अब सागर के मुँ में है अब वहाँ पे शुद्ध जल नहीं मिल रहा अच्छी मचलिया नहीं है उनका इंकम भी नहीं जब से सरकार ने CMC Limited को माइनिंग लीज दिया था तब से इस प्रदेश को वो लोग डिस्ट्रोई कर रहे है वहाँ के लोग सच कहे तो जिन्दगी से लड़ रहे है माई लॉड अब जेक्शन इवर आनर येस प्रसीड वो लोग उदर से कामपनसेशन मिल रहे करके वो लोग उदर से जगा काली कर दिया लेकि नहीं मिला अच्छा सा कामपनसेशन नहीं तुछ कामपनसेशन है उसके साथ वो कहीं भी जाके घर नहीं बना सकते क्या काम करके जिएंगे वो वहां के मिटी में बहुत सारे मिनरल्स है उसको मार्केट में बहुत सारा पैसा मिलेगा उस पेसे के लिए ही हमारे ग्रहम अंत्री सोमस चाको के साहरे के साथ CMC Limited बेचारे गरीबों के जिंदगी बरबाद कर रहे है अबजेक्शन एवर रानर वह वरोड यहां के सरकार लोग और यहां के नेता और व्यापारी भी कोई इनके साथ नहीं है इस जगह के बाहर रहने वालों को इससे कोई लेना देना नहीं है इस लिए कोई इंटरेस्ट भी नहीं इसी वज़े से इसको प्रोटेस्ट करने के लिए यहां के लोग खुद बाहर निकल के आए अपनी जन्म भूमी में जीने का अधिकार हर एक बंदे को है मारंगरा के लोगों को जेस्टिस मिलना चाहिए और बहुत ही जल्द मिलना चाहिए और यही मेरा रुकेस्ट है, माई डियर ओनर कोट पर आज बोला हुआ है कि एक केस बहुत बड़ा ओफिंसिव है जच ने यही बोला है परसो मारंगरा का फाइनल हियरिंग है आपको डर लग रहा है? मुझे डरने के क्या जरूरत है? सच्चाई तो आपको पता लगेगा और सच्चाई कोई न्याई मिलेगा बाहर बात चल रही है कि CMC डिरेक्टर साम मेंडिस और रजी नायर आपसे मिलने के लिए कोट आम आये थे? आप ही बोल रहे हो कि यह रूमर है जो भी तंगमा राजन ने बोला है आज के प्रेस कांफरेंस पर यही स्ताबित कर रहा है कि आपको माइनिंग केस में भी डारिक्ट इंफ्लूएंस है CMC ग्रूप के साथ आप उस केस में फिफ्ट अक्रूस है मैं जरू स्ताबित कर सकता हूँ कि यह सब चार्जिस सिर्फ जूटे हैं और इसमें कोई सच्चाई नहीं है मारंकरा में थोड़े लोग हैं जिनको सच पता है और वो प्रूप कर पाएंगे कि मैं इन्नसेंट हूँ धन्यवाद एकदम खडूस साला है देखा मूह तक नहीं खोला चूड़िये ना अब तो गेस्टोस में हम लोग को डिसकेशन आई ना हे अनू क्या सोच रही हो हम सब को धोका देखे क्या एक्स्क्लूसिव नूस अपने लिए लेने की सोच रही हो नहीं नहीं मुझे रूम जाना है बहुत नींदार है गुड़ नाइट गुड़ नाइट बोलियो दिदी क्या हो सुधी यह डूपलिकेट के हमको मिल गया ओके आप लोग इन राइट नाओ क्या है अलो दीदी आप सुन रहे क्या है येस आपने यो क्यामरा लिटल मोट रहे अब लीखे नाओ पर्फेक्ट फाइन अब इस सिर्ट मॉनिटर बन करो ओके कौन हो तुम सर हम तो कंप्यूटर मेकानिक है इसमें तो आंटिवेरेस आ गया मैं देखने के लिए आया तो फिर जाओ यांसे सारी सर अच्छा वो दर्वाजा बन करो और मुझसे पूछे बिना कोई अंदर नहीं आना चाहिए समझे ठीक है सर दिन भी निकल रहे है और समय से भी बढ़ रहे है आप क्या बक्वास कर रहे थे वो मीडिया का सामने इधर कौन आके विटनेस देने वाला है ये बात पकड़के वो लग उसका पीछ हर रोज भागेंगे इसा सोचने से कुछ नहीं होने वाला है भै आप सीधा जाएके सीम से मिलके बात करो वो जरूर तुम्हें रिजेन करने के लिए बोलेंगे तुम्हें बचाने के लिए कोई तुम्हारे पीछ नहीं आने वाला है तुम्हारा पार्टी जंत सब तुम्हारे खिलाफ है वो सब मुझे पता है मुझे पता था कि सब लोग इसी के इंतजार में थे और मुझे ये भी पता है कि ये सब उसी औरत के वज़े से हुआ है और आज सब लोग उसी के पीछे पड़े हुए है और इस सब का प्लानिंग उस एड़िकेट नहीं किया है जो हो गया हो गया उसको चोड़ दो इससे बार कैसा निकलना है वो सोचो आप रिजेन करने से क्या होगा आपको पता है ये के करके तुम्हारे पीछे पड़ेंगे वो बुलना मत सब आप तो एक यातरा करिया ना वो यातरा से पूरी पबिसिटे आपको आ जाएंगे दफा हो जाओ यहां से पावर इस दुनिया में सबसे बड़ा अडिक्शन होता है और हमारे बीच में ऐसे भी लोग है जो इस चीज को समझते नहीं है उनी के वज़े से मैं आज इस सिचुवेशन में हूँ पर अगर मेरी कोई गलती ना होने से मुझे रिज़ेंड करने को बोलोगे मैं नहीं करूँगा फिर क्या करेगा? वो CMC शिवन को बुलाओ वो काम मत करो मोबाइल से कॉल मत करो बाहर जाके एक PCO से कॉल करो और उसको बोलना कि एक घंटे के अंदर-अदर यहां आए मुझे डर लग रहा है चोड़ दो उसको इन मीडिया वालों को सिर्फ एक न्यूस चाहिए और उनको न्यूस अब मैं दूगा और पूरी दुनिया इस न्यूस पे सेलिबरेट करेंगे वेबकाम को किसने चलाया है आप क्या बोल रहे हैं सिर्फ वो मॉनिटर बंद है CPU तो अभी भी ओन है यह किसी ने जान बूच के किया है बोल यह तुमने किस के लिए किया है उसका फोन दो अनुरादा नहुंगा तो शेश्ट जाना है हलो, सुधी मुझे बहुत सिख फील हो रहा है सुधी पता है मैंने अभी क्या देगा वहाँ पर उसको पता चला है कि वेबकाम अन था वो हमें ट्रेस नहीं करेंगे न तुम्हें अभी ही मारगरा जाना पड़ेगा मैं यह आपी आयर करोंगी हेलो हेलो कौन है सुधी सुधी कौन है सुधी श्रवी श्रुदे gives me कर दो कर दो कर दो कर दो ज़ आयां। वो तो रूम में नहीं क्या क्या उसने रूम वेकेट किया है हां सर ब्याग व आईडी काड रूम में भी है नहीं वो काफी नहीं होगा हमारा सेफ रहना ही आपका जरूरत है कल के पेपर का प्रिंटिंग शुरू हुआ होगा की नहीं इसका मतलब क्या है उनको कॉल करके बोलो कि आगे के पेज में थोड़ा जगा रख दे मेरे पास एक न्यूस है ये होना चाहिए कल का हेडलाइन ये लड़का वो एड़केट और उसकी बीवी समझ में आया हम अब ही किदर पहुंचा है किदर पहुंचा है हम कौन कहाँ पहुंचा क्या सेशन क्रास किया है अभी बीस मिनिट में गुरवाईर पहुंचेगा अरे बगवान हमको नेला ही जाना पड़ेगा और फिर क्यों नहीं उत्रे ओवर टाइम ड्यूटी है ना आज लेट हो गया ट्रेन मिस्किया और अभी सो गया अगर दर्रोत है तो ये चेन कीच सकते हैं उसके बाद पीछे बाग जाना मैं किसी को नहीं बताऊंगा चेन कीच करना है क्या अगर मेरे जाए साथ में स्टेशने उतरेगा और चेन कीचेगा तो गाड़ी कैसा डेस्टेशन जाएगा अच्छा आप तो कामड़ी एक्सपर्ट है क्यों भाईया आपको कामड़ी पसंद नहीं है अरे कामड़ी बोलने के लिए कुछ टाइम है बाई अच्छा वो मुझे पता नहीं था सुबह नौ से बारा तक कामड़ी उसके बाद ट्राजडी ऐसा कोई है क्या ऐसा नहीं भाई अभी तो मेरा ऐसा आत्मी कामड़ी एंजॉय करेगा उसका नीद में क्योंकि पूरा दिन उसका जिन्देगी में ट्राजड़ी है ना सही फिलोसफी है ये तो आप किसी भी तरह पाकड़े रहेंगे ओ बहुत शुक्रिया बाई हरे बगवान मैं क्या करेगा मालूम नहीं गुरू आयूर में वापस जाने के लिए कोई ट्रेन मिलेगा वो तो कैसा होगा साथ बजे और सारे एक बजे एरनाकुलम फास्ट है नौ बजे और पांच बजे त्रिशूर पैसेंजर है और रात को नौ बजे चेन्ने गुरुवाईर मेल है इस रोट में आवर क्या ग्याड़ी है ये सब मालूम होते हुए भी आप सोगे वो तो हमने एक्शुली वो क्य कल सुबह फास्ट बासंजर पकड़ के घर जाने से पहले मंदिर का शिवेले कतम होगा घर पे खुद ये सब बाते हैं क्या अरे बाई साब ऐसा मत बात कीजिए भाई आप तो बहेंग करो सभी बातों में जानकारी है आपको आज का दिन बहुत खराब है फोन का चार्जर पर चला है कहीं कॉल करना है तो नहीं चाहिए कोई बात नहीं इसमें चार्ज है कॉल करो ये आइडिया ने तो बीसनल है अपका पोस्ट पेड ने तो प्रिपेड है एक कॉल करने के लिए ये सब क्यूं पूछ रहे हो अगर करेगा तो हमको मालूम होका ना एक कॉल के लिए चार्जिस क्या है आपको वो कॉल चार्जिस देना पड़ेगा ना मेरा जिन्देगी में स्रेंजर से फ्री कुछ नहीं मांगता है ये बीसनल पोस्पेड है कॉल करने के बाद पैसा देना इसमें नेटवर्क नहीं है दिखाओ अच्छा इसमें रेंज नहीं है मैंने सोचना कॉल करके वाइफ को इंफर्म करना अब गूरु आयूरु पहुंचेंगे वहां से कॉल करते हैं वैसे भी अपना परिशे कराता हूं मैं मैं अड्वकेट नंदन मेनन आप एक अड्वके पोल करके पैसा अंद कर रहे हैं कभी कभी सच को रूबरू करने के लिए थोड़े जूट भी बोलने पड़ते हैं फिर भी जूट कभी भी जूट है ना एक सवाल पूछना है आपको यह आपका प्रोफेशन है ना आपका मन में गिल्टी फिलिंग नहीं है क्या उसके हुमर हुमर अचा अचा और नहीं तो क्या है कर दो कर दो कर दो आए पाँ जिख जागो जड़ जड़। अब क्या करने वाले हो मैं तो वापस गर जाएगा बस सर वापस त्रिशूर की दिशा में कोई गाड़ी है अच्छा आप सोगे थे क्या यहाँ पे तो यह चलता रहता है मैं नहीं यह सोगे नलाईय में उतरना था वापस जाने के लिए अगर ट्रेन चाहिए तो वो तो कल सुबह ही मिलेगा सर इदर से बस मिलेगा वहाँ तक जाने वाले बसस तो मिलेंगे पर कोई रिलाइबल नहीं है बहुत देर हो चुकी है यहाँ ठहर के सुबह चले जाना अगर आपको यहाँ सोना है तो डॉमेटी रेडी कर दूँगा बस बोल दीजिए मैं आपने रूम में रहूँगा मेरे लिए एक होटल रूम है इदर मैं और मेरे वाइफ के लिए एक डबल रूम था अचानक से उसके लिए एक असेंडमेंट आ गया वो राई टीवी में एक न्यूस एडिटर है अच्छा ठीक है उसका नाम क्या है अनुराधा अनुराधा नंदन ओ मैं देखा है उसका प्रोग्रम्स आधा किराई दे सकते हो तो मेरे साथ रह सकते हो वो क्या है ना पैसे के बारे में आप बहुत स्रिक्ट हो ना वो इसी रूम है क्या ऐसा है तो मैं कल शाम तक सोएगा क्योंकि मेरा गर में इसी नहीं है ऐसा है तो डॉर्मेटरी बेस्ट है, अब बात यहां तक आ गई तो एक चाय पीके बाई कहें क्या, बढ़ हमारा मारे में क्या मालूम है, यहां आईये न, मेरा चाय का पैसा मैं पे करेगा, ठीक है, चाय तो मेरा भी दे दे न, वो तो मेरे लिए मुश्किल है, आपका एक फ कॉमडी आती है, लेकिन एक बात है, घर पे अपनी वाइफ और बच्चों को सुनाने के बाद ही, ऐसे कॉमडी बाहर बोलना चाहिए, तो आप भी ऐसा टाइप है ना, बाप रे बाप, और बात नहीं कर सकता मैं आपसे, आप यहां सा कैसा जाएगा, क्यूं, मुझे चलतौ चार-पांच आदमे आके, उसको मारके, वो उसको लेके गया, कौन? सर, अभी मेरे साथ बात किया ना, इधर, अद्वके नंदर में नो, सर, अभी हमको पोलिस को डिपोर्ट करना है, सर, मैं इधर से कॉल करेगा, सर एक मिनिट, आप ठीक से तो बता है, यह हुआ क्या था? सर, मैं हावा सुनके देखाया, उससे पहले वो चार-पांच आदमे उसको लेके गया, सर अब किसको कॉल कर रहे हो? हाईवे पोलिस, सर, एक एमर्जेंसी नंबर है ना, हलो? ओके, गुरुद्वरा रेल्वे स्टेशन में क्या? वेके नंबर? टेंशन में गाड़ी का नंबर नोट नहीं किया, सर प्लीज, सर, आपको कुछ करना है, जरू, सर उसका लाइफ बहुत डेंजर में है, सर सी, इतना जल्दी इंफर्मेशन देने के लिए हमें भी तोड़ा लिम्टेशन है, ओके? आपको ये चीज अपने एक्सपीरिंस के वज़े से बोल रहा हूँ, आपके लिए बैतर ये होगा कि आपने कुछ देखा नहीं और सब कुछ भूल गए, ऐसे सोचो सर आप क्या बात करें, सर आपने सुना ना, पुलिस ने क्या बोला आपसे? अगर आप अभी एक केस फाइल करोगे, उसके बाद बहुत टाइम लगेगा फिर कोट कचरी, ये वो आपको बुलाएंगे, तंग करेंगे, ये सब आपको चाहिए और ये सब करने के वज़े से उसको कोई फाइदा नहीं मिलेगा उसका बीवी, राइट टीवी जेनलिस्ट है, उसको इंफर्म करना पड़ेगा शाहिद एंक्वेरी चेक करेगा उसका नमबर मिलेगा हमको तोड़ा सा मादद करना पड़ेगा, सर हलो, सिर में आ आ राइट वे अरनाकलम बाज का नमबर गौक्य, गौक्य कौन कोई ने पिक अप करें सर सर मेरे लिए एक टैक्स एरेंज केजिए ना मैं डेरेक्ट जाके उसका वाइफ को इंफार्म करेगा प्लीज सर खल सुबर न्यूस पेपर में और बच्छरी कॉलमन उसका नाम आएगा तो बहुत नाराज होगा सर हमको बहुत कश्ट हो जाएगा सर इसी लिए सर कॉम्पिनी चालू होने ताक ये तो जीते रहेंगी क्या सिर्फ दो गंटे ना मरना ये तो मरने दो कि अजय बच्ट हो जाएगा सर दो बच्ट है हमको बच्ट है कि अजय बच्ट है कि अजय को जाएगा स्टेशन मास्टर मुझे बुलाया इधर नए तो मैं कभी भी तर नए आउंगा बहुत सोना देके मेरा दो बेटियां को शादी किया मैं लेकिन मां को मिलना है तो टाइम नहीं मिलेगा यही अदमी के बारे में तुम बोल रहा था ना हुई है क्या यह सर हमको अभी यहां से जाना है आपको यह अदमी का अच्छी तरह जानते है ना पर यह बहुत अच्छे इंसान है इनको कितनी भी जल्दी एरनाकुलम पहुंचना चाहिए सर यह क्या कर रहा है हम कुछ नहीं कर रहा है तुमारा बैक देख रहा है खाली अंदर चाकूगी कही के देखना है ना क्या कर रहे हैं और एक बात है तुम फ्रंट सिट में बैटेगा बैक सिट में बैटने के बाद हमारा गला पकड़ के अदवा दिया तो आँ इसलिए बीच में गाड़ी किदर भी नहीं रुकेगी दूसरा अदमी को कार में नहीं चड़ाएंगे समझे के मैं डिकी का अंदर बैटेगा तो आपको प्राब्लों नहीं होगा ना हम जाके फिसाब करके हैंगे आप बैटो हम अभी आ रहा है चाहिए क्या नहीं चाहिए ये भी उसकी गल्दी नहीं है आजकल सबको एक दूसरे से शक्खी है अड्वकेट को इतना भी अंदर सता है कि उसका किड्नैप होगा आजकल लाइफ में कुछ भी हो सकता है और मुझे पता है कि आपको सिर्फ सक्सस ही आएगा All the best अरे भाई तोड़ा सा स्पीड इंक्रिस करो ना अरे बाई साब आपको पूछ रहा है तोड़ा इंक्रिस करो ना ये तरीका नहीं है अरे गार्डी स्टार्कर अभी तक तरिजो नहीं पहुंचा है ये इंजन का काम करके बहुत दिन हो गया अगला 1000 किलोमेटर भी यही लेगी ये तो वहां से आपको बोलना पड़ेगा ना बोलने के लिए टाइम नहीं दिया आप लोग अब क्या बात कर रहे हैं बुकिंग करने से पहले ये सवाल पूछना है क्या वो स्पीड चलाने गाड़ी को आपको डूरना पड़ाएगा प्लीज आप ज्यादा मत बात कि जब जाइए नीचे उतर गाड़ी से नीचे उतर इसके बाद गाड़ी एक किलोमेटर भी नहीं चलेगी अभी तक कितना पैसा हुआ वो दे दो उतर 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 अब क्या बात कर रहे हैं इस रात हम यहां से कैसा जाएगा एक आदमे का जिन्दे के बहुत देंजर मे हमको उधर जाके उस आदमों को सेव करना पड़ेगा समाज सेवा करने के लिये बैक में लोन लेके गाड़ी नहीं लिया वई कोई अंजान आदमी को गाड़ी में बिठाने के लिए लेकिन पैसे के बारे में पहले बात करो वो अखिल का बारे में क्या जोच रहा है अप लग एडवकिट को अभी इस्तमाल करना है उस लड़की को आने दो आज से कोई उसका विश्वास नहीं करेगा और कोई उसका मदद भी नहीं करेगा उस बॉड़ी के साथ हमारे लड़कों को भी भेजना उस बंदे के घर तक माम मेरा बात तो सुनिये ना ये बहुत इंपोर्टन मैटर है मैं आज लंज से पहले उदर आएगा मोबैल बे चार्ज भी नहीं है आप गायत रुक इंक्वाम किजिए बस गाड़ी स्टार कीजिए अरे जल्दी भाई को नहीं बाई क्या चाहिए है हमको यहां एक स्टाफ को मीट करना है उसका नाम है अनुरादा में अनुरादा नंदन वरकिंग हीर आई वॉन्ट मीट हर मेड़े मिदन नहीं दस बजी के बाद आओ बहुत इंपोर्टन्ट है मैं बहुत दोर से आ रहा हूं गुरुबायर तोड़ा मादत कीजिए न आपको सुनाई नहीं देता अब बहुत सीरियस मैटर है बाई थोड़ा हेल्प कीजिए उसका रेजिसरेंच आदिस मिलेगा क्या गाड़ इदर उके गाड़ इदर उके अब तब पूरा मिला के एक अजार दोसर रुपए हो गया इधर बहुत बड़ा प्रावलम है कोई ये गर को अटैक किया है ये आपका रिस्तादारों का गर है क्या ये लोग है क्या किदर जा रहा है आपकर नंदन मैं अभी युनिवस्टी लाइब्ररी पर हूँ गुरवायूर से कब वापस आया मैंने कितने बार फोन किया था नंदन तुम्हें अभी यहां आना पड़ेगा I'm in trouble बहुत सारी गुंडे मेरा पीचा कर रहा है कॉटिन सी यहां तक मैंने फोर बस स्टेज किया है सुधी को भी कुछ हो गया है अभी अन्रादा कॉल किया है यह न्यूस उसको मालूम नहीं है उसको जरूर कुछ प्रॉलम हो जाएगा उससे पहला हम ओधर जाना है अप आईए आप क्यों इसमें गुसर है यह पूरा पॉलिस का काम है इसमें गए ता हम भी फच जाएंगे अरे वो दोनों तो बहुत अच्छा हदमी है मालूम है क्या हमारा मंदिर का उचसेव है आज मैं उधर रहना पड़ेगा और आप हमको कल रात ड्राप करके गर पे होगा लेकिन हम दोनों अभी इधर है उसका कारेन क्या है क्योंकि हम दोनों उसको मदद करना पड़ेगा आपको कुछ प्राड़ों तो आप आपस जाईए लेकिन मैं इस सिट्योश में जरूर लेड़ी को हेल्प करेगा शायद मेरा प्रिंसिपल में एक अच्छा आदमी का कर्तव यह है इधर के अच्छा आपसोन। अनुरादा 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 आप गर को एक कॉल किया ना में वो कॉल रिसीव किया ऐसे है तो नांदन कहा पर है कल रात हम दोनों गुरुवाईर पैसेजिन में ट्रैवल किया और फिर मेरा सामने तीन चार आदमी उसको खिड्नाप किया मैं आपको डून रहा था इंफर्म करने के लिए एक्षुली कल रात एक कून हुआ है अभी पोलिस आपको डून रहे है यह देखें हमको मालूम है आप यह खुण नहीं किया है मैं आपको कैसे मदल करेगा यह सब कौन कर रहे है टीक रहे है परफेक्ट बाहर जाओ यहां से यह सब उस एडवकेट के वज़े से है इन मेडिया वालों को सिर्फ न्यूस ही चाहिए न अब मैं उनको न्यूस बना के देता हूँ मुझे पता है मिस्टर शिवन पर प्रॉब्लम यह है कि मुझसे यह लोग रिजिगनेशन माग रहे हैं वो हर्गिस मैं नहीं करूँगा एक बड़े दुरगटना के बीच में लोग बाकी सब छोटी चीज़ें भूल जाएंगे जो भी हो इन सबको तो एक दिन मरना ही है पर उसका वज़े अभी तंगमा बन गई है उस दिन मुझे प्लेइन फ्रैस होने समय अंजिडर मत करो इसलिए इतना तकलिफ उटाना पड़ेगा क्या एक दस लड़कों को बेज के कम्यूनल इस्यू कर देंगे बस उनको कौन पकड़ने वाला है हाँ हाँ ये सब तो तुमारे बेकार पुलिस ब्रेन के वज़े से है कम्यूनल राइट्स और टेररिसम तो बड़ी बोरिंग है इसके अलावा जो भी होगा सभी का नजर मेरे उपर ही होगा तुम्हें पता है मैं तो आपको एक डेमो दिखाऊंगा तुम्हारा संदेख क्लियर हो जाएगी ये तो मुंबाई इंटरनेशनल एरपोर्ट इंडिया में बहुत बड़ा एरपोर्ट्स में ये भी एग है तहेरी एक लोग एक प्राइवेटी एरट्रॉट कल शाम को चार बजे 20 मिनिट को डेक अफ हो जाएगी कोच्ची में उसका फैक्टरी है मात अके लिकर ले जाएगी इसके बारे में बहुत कम लोग को पता है ये तो बहुत कान्पिटेंशल मैटर है हमारा टारगेट ये ही है ये तो बहुत इंपोर्टेट ये तहेरिये एरक्राफ्ट वो जोटा गाउं को सर्वनाश करने के लिए सोच रहे ये फ्लाइट शाम को 5 बजे 25 मिनिट को उदर पहुचा जाएगी फ्लाइट को छोड़के पैलेट कैसे भी स्किप हो जाएगी उसके बाद वो ये एरक्राफ्ट वो गाउं पर सर्वनाश कर देंगी उसके बाद वो गाउं पूरा सर्वनाश हो जाएगी सब लोग देखे तो ये तो फाइर आश्जेट का तो समझेंगी लिक्कर बाटल्स वो पूरा गाउं को सर्वनाश कर देंगी चुध के बाद में कोई भी नई जी सकते। देखने के लिए बहुत बैहनक रहेंगी। कोई भी सोच नहीं सकता। किसी को भी अंदाजा भी नहीं होगा कि यह सब मैंने प्लान किया है, यह बहुत अच्छा प्लान है! and it's quite natural, इसके बाद तंगमा भी नहीं रहेगी और हमारे इमीरेट प्रॉब्डिम्स हम सॉल्व हो जाएगी इस वेबकैप को किसने ओन किया है यह यह अमारा देश में हमारा देश में होना वाला है कहा है सब वो लोग सुर्दी को मर्डर किया है मुझी और नंदन को ड्राप किया है वो लोग कुछ भी कर सकते हैं यह प्लान एक्सक्यूट होगा हाजारों लोग मर जाएंगे आज शाम को 420 वो फ्लाइट मुंबई से टेक ओफ होगा आप अब नंदन को कॉल किजिए ना उसका प्रसं सिटुएशन मालूम होगा शुछ जाएब से लोगा स्वेशन मालूम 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 कि वोगाब प्लाएब हम सेफ है सब डी जी पिक को मंत्रिस आपको बोलो ना हम ठीक है ये भी अच्छा है लेकिन ज्यादा टाइम नहीं लेलो ना बोलो ब्रदर मैटर सीरियस उसके सिर्षे ज्यादा खूने आ रहे चार-पांच गंठे के तक काम हो जाना चाहिए समझ गए साब उठक है क्या हम ये सार गर तक जाके आए उदर नहीं मिला गुरद्वार में मिल गया सरकूपर क्या पड़ा है वो मैं आपको जानता हूँ आप यहां के गुंड़ा शाजी हो ना अच्छा पेचान है ये बात अब तक उनको भी मालम नहीं कौन सा मंत्री के बारे में उन्होंने अभी बात किया क्या आप ये सब तॉमस चाको के लिए करते हो हमारा पास इतना समय नहीं बेकर के बात करने का साब रिष्ले नहीं ना इधर से बाग जाने के कोशिश करके हमें काम नहीं देना वैसे भी जैसे आप चाहते हो कुछ नहीं होने वाला है मुझे मारो तो भी हम जान बूच कर किसी को नहीं मारेंगे लेकिन मारने के लिए बोलेंगे तो पक्का मार देंगे हम हमारा दंदा यही है ना उसे ऐसा कैसा बागने दिया आप लोग हमारा आदमी उसका पीछे कर रहा था लेकिन वो तो यह स्केफ हो गया तुम सब तो किसी भी काम के लाइक नहीं रहे क्या वो अभी कोचिन में है मुझे कुछ तो बता दो यार हम सब मिलके रूम में बात कर रहा था ना वो उसे पता हो गया मुझे पता है कि उसके पास है और मैं श्योर हूँ अभी मुझे क्या करना है यह सब टीविम में दिखाए दे रहे क्या मेरा मोबैल रखने वाले वेला करण को हम देख है कम्पिटर से काम करने वाले का अभी देख रहा हूँ हाई मेरे भगवान सब अनुरादा का फोन अभी बज रहे मिनिस्टर हेलो कहा हो तुम नंदन कहा है नंदन तो मेरे पास ही है अगर तुम अभी दिमाग लगाओगी तो तुम और नंदन भी जीविद रह सकते है अगर मैंने एक बड़ा साधिस रचाया है तो मैं ही हूँ जो तुमें उससे बचा भी पाएगा तुम्हें पता है कि मैं बादों का पक्का हूँ क्यूँ? मुझे नंदन से बात करना है उससे बात भी कर पाओगे और उसके साथ अपना पूरा जीवन खुशी से बिता भी सकते हो मैं तुम्हें बादा देता हूँ पर तुम्हें पता होगा कि इसके लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा मुझे नंदन से बात करना है तुम्हारी जैसी लड़की को ऐसे सिचुएशन में डर शोभा नहीं देता Just be practical क्या आपको समझ में नहीं आ रहा है मुझे नंदन से बात करना है मैं जानना चाहती हूँ अगर वो जिंदा है की नहीं ओके मुझे समझ में आ रहा है अगले पांच मिनट के अंदर नंदन तुम्हें कॉल करेगा और इस बार अपने तरिके से कोई गेम खेलने की कोशिश मत करना इस वीडियो का एक और कॉपी बनाना और मीडिया में देना अगर तुम्हें नंदन नहीं चाहिए तो फिर ऐसे चीजे करने की कोशिश कर सकती है मुझे पता है कि तुम ऐसे बेव कुफी कभी नहीं करोगी क्योंकि मुझे पता है कि तुम उससे कितना प्यार करते हो उस शाजी को कॉल करके बोल दो और तुम्हें पता है कि उसके साथ क्या करना है न अगर यह उनका ट्राप है तो वो मुझे ऐसे ट्रेस कर सकता है चलो हमें जल्दी जाना है आप गारी स्टार कीजी ठीक है तू साब का फोन उठाओ यह तुम्हारा बीवे है क्या बहुत कुपसरत लग रहे है अनो को क्या हुआ किधर है वो आप ही पूछ के जान लो नंदन गाड़ी रोको भाईया नंदन अनु कहा हो नंदन मुझे अभी पिलना है मैं ठीक हो अनो वहां क्या हो रहा है यह लो कौन है हुआ है हम अभी कुछ ने कर सकते नंदर सब ही उनके साइड पर है अनु तुम सेफ हो ना बताओ न गुंडे लोग पोलिस सब ही मेरा पीछो का रहा है मुझे क्या करना है नंदन अनु इसके बाद महीं बात करो नंदन इसको बांदो नंदन सापको कुछ नहीं हुआ मेडम मिनिस्टर जो पूछ रहे न वो चीज मेडम जाके अपना हाथ से सेंट जोसफ चर्च में जाके अमरा आदमी से मिलो ब्लैक पल्सर में एक आदमी उदर आएगा लापटाप उनका आद में दे दो लापटाप मिलने का तुरंत आपका सार आपके गर में पहुंच जाएगा नो मैं यह नहीं कर सकती मेडम को हम जो बोल रही समझ में नहीं आया क्या जो बात बोलेगा उसी पर हम कड़ा होंगे ठीक है सेंट जोसफ चर्च हेलो हेलो क्या हुआ नंदन कहा है मुझे पता नहीं है सेंट जोसफ चर्च जाना है अभी आदे गंटे में हम उदर जाएगा तो नंदन को मीड करेगा मुझे पता नहीं है उनका लोग वहां आएंगे और मुझे यह देना पड़ेगा यह हम रखना तो बाकिस सब लोगों का जिन्दगी क्या हुआ मुझे नंदन चाहिए मुझे मुचाहिए हम जाएंगे आदा गंटा में पुछे ठीक है ना मेरे आज कोचिन आने का और कोई दूसरा मकसद नहीं है मेरे थोड़े फंक्शन्स थे जो मुझे अटेंड करना था आप क्या कल चीफ मिनिस्टर से मिल रहे है और आज रात वापस तिर्वन अतपुरम चला जाओगा प्रिजेन कर दिया क्या ये तो सिर्फ मीडिया वालों ने बोला है उससे आप कुछ भी समझ सकते हो सर वो केस मेहिना दोनों आदमे को नंदना और अनुरादा को कश्टर में लेया क्या नहीं अभी तो दोनों मिसिंग हैं और पोलिस इन दोनों की खोज भी कर रही है और जल्द से जल्द उनका एरस्ट भी हो जाएगा हैंड ओवर करने के बाद भी वो लोग हमें नहीं चोड़ेंगे देखो सुधी के साथ क्या हो गया है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो मुझे बातरूम जाना है मुझे थोड़ा पानी चाहिए पहले बातरूम जाना है का पानी पीना है का वो तो बताओ न साथ टेंशन मत हो ना आदा गंटा में मेडम आ जाएगी मिलने के लिए हमारा लड़का जा रहा है बैब यह जो यह यह अ अ नन्दिन का नंबर है अनु.. अनु वाहाँ मत रुकना बहुत दीनजर है चले जाओ मेरे बारे में मत सोचना नन्दिन किक तुम सुन रहे है वो क्या व straff आनु नन्दन वो न्यूस टेलिकास कर रहा चाहिए अपा नंदन डूइट मैं कह रहा हो ना क्या हो रहा है अनु उसको टेलिकास कर डूइट अनु प्लीज अनु डूइट आईसे वे फोड़ा है अनु डूइट चार कुछो बोला नहीं सुनाई दिया है क्या अगर मेरी किस्मत में ऐसा लिखा है तो लेकिन तुम लोग नहीं बचोगे अनु को आप लोग नहीं पकड़ोगे वो डेली चली गई जो भी उसके पास है जहां भी भी लेके जाना है वहां लेके गई है आप लोग कभी नहीं बचोगे कभी नहीं बचोगे हमें जाना चाहिए अभी कौन आपके साथ बात किया है नंदिन मैं बता दोंगी हमें अभी जल्दी जाना है और ये क्या करेगा डून कन्फ्यूज मी प्लीज हमें निकलना है बैया क्या हुआ इधर तो कोई भी नहीं दिख रहे अब क्या करना है बोलो कुछ भी होने दो आपस मत आना गाड़ी स्टेशन में रखे तू आजा गाड़ी के बारे में चिंता मत कर इधर कुछ होने वाला है सोचो मत हम आजाएंगी ना डेली में वो लोग यही बता रहते हैं यह सब उने का पासुबिलिटी नहीं है एरपोर्ट राइल वेश ने पूरा हमारा कपजे में है यह सब उस अड़्वकेट के वज़े से इसका मतलब यह है कि वो अभी भी कोचिन में है नमस्ते साब ओ अच्छा कैसे हो आप बहुत दिन होगे लास्ट एम अप्लिकेशन के बारे में आप बोल दिया ना साब वो तो लेके आईया तोड़ देखो ना ओ अच्छा वो केस देखता हो एक और हफते ले ठीक है साब ठीक है तो चले स्वामी उस चैनल के ओफिस के अंदर किसी को भी घुशने मत देना सिटी पोलिस को 24 गंडे उसके पीछे ही लगा देना हमने सबी लूपोल्स बंद किया है सही है ना ठीक है हम जाके देखेंगे हम ओके कमपास वो वो दिस साइड़ वो कम दिस साइड़ कोई हमारा बिना परमिशन का अंदर नहीं जाना ठीक है बात क्या है रुबे पोलिस लग ऐसा गड़बड कर रहे है पता नहीं सिर हमें तो बताया नहीं गया अहां वो बात है क्या अनू कहां से बात कर रहें यह सब एकस्प्लेइन करने का टाइम नहीं है अलेक्स इस मर्डर में हमें ट्राप किया गया है प्लीज बिलीव मी रिलेक्स रिलेक्स वो न्यूस बता ना मैं explain करूँगी हमी जल्दी मिलना है अलेक्स लेकिन पोलिस लोग इदर है कुछ बाम ब्लाश्ट के बारे में बात करें तो पोलिस का टारगेट तुम ही है क्या आ यू डू वन तिंग जो वीडियो क्लिप है ना अमको मेल करो ना येसा confidential matter मैं समालूगा वो इसा भी बोर्ड म मेरा सीने प्रोड्यूसर है अलेक्स कोशी बोल रहा था कि आपिस में पूरा पोलिस आ गया है मुझे वो वीडियो अभी सेंड करना है तो इसा पत्सा आदा व्हात आपिसों प्रेस्मान में यहाएँ जिन्दा नहीं भाचेगा सहब मर जाएँगे उसिति यहाँ के देखनेंगेंगे आदार आधेंगे थीन्सेंगेई हेलो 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 अलिक्स में לו एक्षाट्यां बलती है अंश्रीण हेलो यारु हेलो अलिड्स्लीन बलती है हाँ अलिक्स ने बताया कि वो टेलेकास नहीं कर सकते। फोन अभी नॉट रीचबल में है। शायद आप चैनल से दूसरा आदमे को कॉंटाक किजी। नहीं, अलिक्स नहीं है तो कोई और ये नहीं कर सकते। अगर आप ये वीडियो दूसरा चैनल को भी आप दे सकता है ना। इस नॉट प्राक्टिकल। उन लोगों को करने में से बहुत टाइम हो जाएगा। हलो तंगमा, मदद करने वाली है ना तू, ऐसे सता रहे हो। हम लोग क्या गलत किया है तुमसे। अगर आप कोई भी यहां आया है तो, मार डालूगी मैं। सच्पूर नहीं है तंगमा, मेरा बात सुनो। बहुत बड़ा प्राब्लम है तंगमा, तुम लोग वहां से शिव्ट करना चाहिए। हलो, हलो, क्या हुआ। सन्नी गुरुद्वार पैसेंजर में आ रहा है न, एक आदमी को बेजो, दस मिनिट का अंदर गाड़े आ जायेगी। कि वही है न, क्याक दर्ड़े एक प्राब्लम है एक पाराइब। हख गश? गभ इस एलेगे वहाँ प्रूंअचषब दस कि दिर भी है, वहाँ़ा फूसा भी है जा आ प्राइब। हाँ, हाँ, हाँ अरे, डीजल कातम हो गया भगवान अभी क्या करेंगे अरे, आप डीजल टांक फूल करने के बाद गाड़ी को साट करना पड़ेगा ना यह सब पहले देख लेने चाहिए थे ना यह सब आई भी बात करेंगे, क्या आप लोग तब तो दूसरा गाड़ी देख लेने चाहिए थे ना आप लोग अरे, बाई, आप ज्यादा बात मत कीजिए अमको गाड़ी उस तरफ पार्क करना है ने तो पोलिस पकड़ेगा आप बैटे, मैं आपको मादद करेगा, हाँ, डखा मार, आएए और तोड़ा सा, हाँ, हाँ, कमार हमार अगला प्लान क्या है वो रवडी बोल रहा तो वो टाइम तो निकल गया है ना हाँ, नहीं है, इधर कड़ा होने से क्या फैसला करेंगे हम अगर आपको प्राब्लम नहीं है तो मैं उदर जाके यह दे दूँगा वो बात ने उदर पोलीस वाला हमको लेकिन उसको मुझे नहीं मालूम है ना यह मदद में जरूर उसको करना बढ़ेगा लेकिन अलेक्स ने भोला कि आपका एक्चुल सिट्वेशन उसको मालूम नहीं है ना मैं उसको समझाएगा नहीं तो एक अच्छा इंसान जरूर अमको उदर मदद करेगा लेकिन पोलीस को पता हो गये तो तुमको अंदर दालेंगे ना हमको कोई रास्ता मिलेगा वो अमको नहीं पकड़ेगा क्योंकि हमारा पास सच है ना मैं विशल्स फोन पर ट्रांस्वर करूंगी मेरा नंबर वो लोग ट्रेस कर सकते है आपका सिंदी दो ना अब पटित इन दिस वोन झाल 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 इसके बार हम क्यों ऐसा सोच रहे इसके पास क्या वैसा इंपर्टेंट न्यूसे वो सब हमारा काम नहीं है जो हमको काम दिया वो ही करने से अच्छा है आप ये सब क्यों कर रहे हो आपको पता नहीं है क्या मारंगरा के सारे बेचारे लोग आज मरने वाले हैं आप लोगों को जिसने ये काम दिया था तॉमस चाको और डी जी पी वो दोनों इसके पीचे हैं उस हादसे को रोकने के लिए मेरी बीवी अनुराधा कोशिश कर रही है उसको धमकानी के लिए ही मुझे तुम लोगों ने पकड़ा है उन बेचारों को मार के हम जीना नहीं चाहते हैं ये वाकिल साब बोल रहे हैं पूरा सच्चा है क्या इसके पीचे इतना बड़ा काम है क्या वो सब तुमका जरूरत नहीं हम जो बोले ना पहले वो काम करो बाद में सी पैसे लिलो वो क्या बोल रहे हैं पैसा कितना पूछने से भी देखा करके बोल रहे हैं वो लोग पैसा दे रहा है इसलिए हो लोग हमको कुता समझ कर रख़ा है सिवा साब को हम भी काल करेंगी इसी की फोन करने का जरूरत नहीं है रखो फोन प्ट화를… प्टाव्कर। आप गाड़ी का अंदर ही बैटो हम जाके डीजल लेके आएंगे ओके कितना हुआ अबाई 30 रुपए इदर क्या काम है सर मैं अविटतोर मंदिर का जनरल सेकेटरी हूँ मैं इदर आया है मंदिर का उचसर प्रोग्राम पार्टिसिवेट करने के लिए इसे चक करा अंदर क्या है मैरे घर से हलो कहां गए थे आप मैंने ओफिस फोन के अपराप नहीं थे टेंपल कमिटी के लोग काफी बार आपको फोन कर चुके हैं एक काम लिया है हाथ में तो कम से कम पूरा तो करो मैं सुबे से आपकी फोन लगाने की कोशिश कर रही हूँ अभी काँ से आये आपके फोन में चार्ज चैनल का प्रोग्राम अभी स्टार्ट कर रहा है हम बात में बात करेगा मैं जरूर शाम को उधर पहुंचे गा ना जाएए बाकी मैं देख लूँगी हां जब आ रहे होंगे तो चाई की पत्ती खरीदना या या हमको याद है चाई पाउडर आज में जरूर लेके आएगा मेरा बीवी शाम को वापस जा रहे ना तो टी पाउडर लेके जाना है हमको याद कने के लिए कॉल किया इधर अच्छा चाई पाउडर मिलेगा ना इसको क्या करें जरूर शुक्रिया मैडम हमको एलेक्स खोश को तोड़ा मीर करना है किस बारे में बात करनी है ये मेरे एक परसनल मैटर है मैं उसको इनफार्म किया मैं आएगा सीधा जाईए पहला लेफ्ट ले लिजिए एलेक्स सर का क्याबिन है वो थैंक्यू नई सर उसके पाद बात करने के लिए जरूरत नहीं हमको पूरा याद है हमको इधर जायन करने वाल आदमी भी तॉमस सारे नई सर नई सर वो इससा कुछ भी नई चल रहे है मैं सची बोल रहे है औरनु कुछ जो आप्शन भी नहीं सब हम दो जने जरूर मिलेंगी, मिलेंगी सब कवन है आपका चैर्मेंदर है क्या? जी हाँ, बोर्ड मीटिंग चल रहा है हमको इस वक्त अभी उसको मीट करना है सौरी, डारेक्टर्स के अलावा बाकी सब को ओर रूम में एंट्री मना है प्रायर अपॉइट्मेंट के बगएर चैर्मेंदर से मिलना बहुत मुश्किल है लेकिन मेरे लिए आप्शन नहीं मैडम इस वक्त मैं उसको देखना पड़ेगा, जरूर आप लोग क्या तो बोलो अनुरादा जो कर रही है ना हम उसे नहीं मान रहा हूँ और एक बात चानल का नाम बचाने के लिए उसका किलाफ हम अमारा चानल कोई आक्शन नहीं लेने वाला है लेट अस वेट सच क्या तो पताने दो सर्थ माफ कीजिए से आपके साथ एक जरूर बात करना है सर और सिर्थ एक मिनित के लिए सर सर अभी से तीस मिन के बाद हाजार लोग यहां मरेगा सर अगर आप मदद करेगा तो उसको कुछ नहीं होगा सर सर आपको विशाच कीजिए सर सर आपको जूट नहीं बोलेगा सर सर प्लीज विशाच कीजिए सर सर मैं आपको जूट नहीं बोलेगा सर इधर देखो, क्या बात है? इधर आया था, और हमको मालूम हो गया, वो भी फुल्टीशन को मदद कर रहे हैं सर, हमको मालूम नहीं, आप ये ग्रूप के साथ है, मैं आपका पिचर देखा हैं सर, लेकिन परसनली मालूम नहीं है सर, आप मुझे विश्वास कर सकते हैं, बोलो। अनुरादा का स्पन अंदन में नून, शायद अभी मर जाएगा, और वोर आत्मियों अनुरादा को भी मान डालेगा सर, उसका लाइफ सेव करने के लिए अपचर दे मिला, लेकिन वो सोचा था कि हमारा आत्मी का जिंदेगी सेव करना है, शायद इस कलियोग में ऐसा अनुरादा के लड़ चाहिए सर, अभी 30 मिनिर के बाद इसमें मेंशन किया ना वो फ्लाइट, वो मान से साट करेगा सर, उसके बाद हम भी हेल्प नहीं करेगा, सच्छा ही बाहर आने पड़ेगा, आप वो पैसंजर्स के बारे में मत सोची, लेकिन अभी आपके एक डेपके बाद जो एक करेत करेगा, वो फ Давай लेक्र इए चाहिए ऑगा करेगे हो। ले ले गाया कर ले तुरीओ जो हाईए प्रिंदा आपका चैर्मन को मीड किया और उसके साथ बात किया, वो अभी टेलक कास करेगा नंदन आपका सिट्वेशन का बारे में अभी चैर्मन को मालूम हो गया ना, इसलिए आपको कुलीग सभी आया है, आप इनके साथ जाएए चलो अलू इस्वरा, बोला अभी क्या करना है आपको प्राप्ल नहीं है तो मेरे गर्ग में छोड़िये अरे बाई वो लैपटॉप इदर भूल गया पूरे केरल को शौक करने वाले ये न्यूज लेके आई है अनुरादा नंदन एक बहुती फियरलस और करीजिस तरीके से सुदीर के मर्डर केस में अनुरादा नंदन और उनके पती अड्वेकेट नंदन को गुनेगार माना गया है और वो भी हो मिनेस्टर के वज़े से अब सबको पता लग गया है कि ये बहुत बड़ी साधिस थी इस केस में मुख्यादा रित्री जी भी कोसस बन किया गया है ये जानकर सब लोग बहुत रोशा बुड़ हैं सब लोग ये न्यूस सुननी के बाद बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम ओ गया है लेकिन इधर का मांत्री ये बाम विस्पोर्टन होने के बाद मंत्री जार्ज तामस को मंत्री मंटल से निकाल दिया गया उसे किसी सामय भी गिरफ्तार करने के लिए पोलिस को गवर्नमेंट आदेश दे दिया है उसको ये रिटन करना पड़ेगा शायद उसको दोसको कॉंटक करने देना पड़ेगा अरे नंदन का मेसिज घुरुबाईर पैसेंजर दस मिरट आलिवे स्टेशन टाइल फैक्टरी गुरुबाईर पैसंजर आलुवा स्टेशन पहुंचने के लिए 10 मिनिट होगा टाइल फैक्टरी क्या बोल रहे हैं तोड़ी देश से पहले नंदन ये बेसेच बेच दिया इसका आर्थ है नंदन अभी तक जिन्दा है शाहिए वो आदमें उसको कुछ नहीं किया है तो वो क्या बोल रहे है आलुवा स्टेशन से 10 मिनित दूर थक एक टाइल फैक्टरी में अंदर जरूर होगा प्योवा स्टेशन पे चार बजे 10 मिनित के अले आठ्टरी में बागी है यह आठ मिनित पे आप हमको अलवा स्टेशन डॉप कर सकता है क्या वो आके अप आके ले जाके क्या करेंगे उदर अरे अच्छा इंसान को जरूर मदर करना पड़ेगा आप गाड़ी तोड़ा स्पीड इंक्रिस कीजिये ना सिर्फ मेरे लिए आपको बहुत मुश्किल हो गया ना आपको जरूर इससे ज्यादा देना पड़ेगा फिर भी एह एह सब देखे मुझे अपमान मत करना एक इंसान होने कना तिर हम भी कुछ ना कुछ करना है वो तुम आमको बता दिया बस कुछ हो गया ठीक है ना हाँ ट्राइन जाने हो ले जाओ लेकिन मैं हाँ जल्ली जाओ इश्वरा इश्वरा ताहिर्या ग्रूप के प्राइवेट जेट को उसमें रखे गए लिकर के बॉटल्स भी पोलिस ने कन्फिस्केट किया है अगर आपके पास अद्वकेट नंदन के बारे में कोई इन्फरमेशन है तो हमें बता दें तो बैया शिवरा सापको पोलिस वालोंने कस्टेड में लिया कभी भी पोलिसी दरा सकते ये पूरे काम ये अद्वी ने किया इसे हम मत चोड़ना है मार दो मुझे अगर उसके बाद आपके सारे समस्याएं और इस जगह के सारे समस्याएं सब खतम हुआ तो मार दो मुझे उसके समस्याएं मार दो मार दो मुझे झाल झाल ये तू क्या किया चेन किसले कि चाहे किदर जा रहा है फागल हो गए क्या अरे दोस्तों वो टाइल फैक्टर का अंदर अटबेके नंदन मेने होगा आज हजारों लोग का जिन्देगी सेव हुआ ना उसका कार नंदन मेनुन है लेकिन उसका लाइफ अभी डेंजर बे है दोस्तों हमारा साथ अभी आप आएगा तो उसका लाइफ हम सेव करेगा वो आपका कौन है आपको दिमाह हाई क्या नहीं चलते से गाड़ी के स्ठाप करको ऐसा बात करें तुमको काम नहीं तो ऐसा काम करो ना वो तो मेरा कोई नहीं है फिर भी हमको कुछ करना पड़ेगा देखिये आपका थोड़ा सा टाइम मों को दीजिये न उदर पूरा गुंडास होगा अकेला मैनेज करना मुश्किल होगा शायद आपको भी मुश्किल होगा लेकिन हम पूरा आदमी उदर जाएगा तो जरू उसको मादद करेगा अरे आप रेलवे पुलिस को बुलाईए ना पता नहीं ये कब सुदरेंगे खाया चलिस घो होगाा मनद घुल हो पाया ये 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 लुल आपे। वो आतमों खिदर है मतलब वो लोग मुझे मारे नहीं उससे कोई फाइदा नहीं है न नंदर नंदर एक साइड टाइम हाउस्पिल लेकर आए उसलिए कुछ प्रावलम नहीं है भी डॉक्टर भी बोला था वाट ओफ डेंजर है हमें माफ करना अनुरादा प्रावलम नहीं है में, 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 में अक झरादो वो आदमी, वो कहां गया है कहां गये थे आप इतनी देर फोन पे क्या बात कर रहे थे आप चैनल, साड़े आठ बजे प्रोग्राम मंदिर का उचसब कैसा था उचसब बड़े अच्छे तरीके से गया आप अगर नहीं है तो कोई गड़बड नहीं होगा समझ गए आप अरे बाबा, चाय पत्ती भूल गए आप अरे आज भी मैं भूल गया बस आप से बोलके तो कोई फाइदा नहीं और चाय नहीं मिलेगा, सुनें आप मारंकरा गाव में होने वाली एक बहुत बड़ी दुरगटना को अड़ोकेट नंदन और उनकी बीवी अरुनादा नंदन ने कैसे भी रोका है अभी वो दोनों लिटल फ्ला हॉस्पिटल से हमारे साथ लाइव है वेलकम मिस्टर और मिस्स नंदन नमस्ते हमने आज तक सिर्फ मूवी के हीरोज को करीजिस देखा है पर आप एक मामूली सा इंसन होते भी इतने बड़े चीज आप कैसे कर पाए आप ही हमारे असली हीरो है आपके अंदर कहां से इतना गटस आया और कैसे कर पाए मेरा कर्तव ये है या धीरज है मुझे पता नहीं मैं और मेरी जिन्दगी सबसे कीमती है करके सोचने वाले मरने से दरते है इस जिन्दगी में जो भी मैंने सीखा है मुझे ऐसा सोचने में मजबूर किया होगा मारंगरा के लोगों को मैं जानता हूँ उन सारे लोगों का मृत्यू मेरे आँखों के सामने थे वो हादसा बायंखर था वो अगर सच हुआ तो और उसको देखने के लिए मैं जीवित हूँ मेरी जिन्दगी का कोई मतलब नहीं होगा सच में शुक्रियादा करना है कुछ अच्छे लोगों को इसकी मदद एक कार ड्राइवर ने की थी कुछ गुंडों ने मुझे बिना मार के छोड़ दिया और सबसे उपर है हम दो अजनबियों का मदद करने के लिए शुरुवात से अंत तक हमारे साथ थे वो आदमी हमारे लिए इश्वर के समान है जब उन्होंने देखा मुझे पे अटैक होते हुए तब से लेके मुझे हॉस्पिटल लेके आने तक वो मेरे साथ ही थे कौन है वो? हमें भी उनसे मिलना है पता नहीं कहीं से भी आये वो हमारे शुक्रियादा के लिए भी इंतजार नहीं किया वो कहीं और चले गए शायद उनको अपनी दुनिया में वापस जाने का था इश्वर का सहारा हमेशा हमारा साथ होता है ऐसा मैं विश्वास करता हूँ नहीं तो हमारी जिंदगी का एक निरनायक दिवस में बिलकुल एक अजनभी की तरह वो हमारे पास आए दूसरों को कभी एक्सिदेंट हुआ तो हम में से बहुत लोग उसको मदद किये बिना चले जाते है क्यूं इसके पीछे जाना है करके हम सब सोचते हैं उस टाइम पे अगर ऐसा नहीं सोचेंगे तो किसी एकी जिंदगी नहीं तो बहुत लोगों की जिंदगी बदल सकते है उसके लिए हम कारण होंगे उसके लिए ताकत और धीरज नहीं चाहिए एक ध्रड़ता का मन चाहिए आज उन्होंने ये बात प्रूव किया अभी जो मैं बात कर रहा हूँ अगर कहीं से भी आप सुन रहे हो तो मुझे आप से कहना है मेरे प्रियमित्र जिंदगी में कभी भी हम आपको भूलेंगे नहीं हमारे दुआ में आप हमेशा साथ होंगे खृदय के भाषा में हम आपकी शुक्रियादा करते हैं कृपया करके सुविकार कीजिए शुक्रियाद लाख लाख शुक्रियाद हे माता भगोती